हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बनाएँगे एकदम परफेक्ट हलवाई स्टाइल Angoori Rasgulla. बिल्कुल वाइट और एकदम परफेक्ट रेसिपी। सिर्फ हम लोग आधा लीटर दूध से ये Angoori Rasgulla बनाएँगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। घर पर हम लोग आसान तरीके से Angoori Rasgulla बनाने का सही तरीका बताऊँगी। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर आज पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए। चलते रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा पानी डाल दिया है। यहाँ पर एक कप मैंने दूध डाल दिया है और एक कप मैंने डालूँगी। लगभग यहाँ पर आधा लीटर के करीब दूध डाल दिया है। तो मैंने यहाँ पर काउ मिल्क लिया है, आप चाहे बफेलो मिल्क से भी ये बना सकते हो। तो ये एक दूध मैंने पहले से उबाल के रखा था, इसलिए उबालने का कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ा गर्म होने के बाद मैं निकाल दूँगी। तो आप अगर पहले से आपका जो दूध है ना वो उबला नहीं है तो आप एक उबाल आने तक इसे पकाए। देखिए दूध को अभी हमने दूध का जो टेम्परेचर है वो आपको चेक करा देते हैं। जब हम उंगलियां दबाएंगे ना तब उंगली जले ना है, इतना होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने एक नींबू का जस के साथ मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। जैसे हम लोग नींबू का जूस डालेंगे ना तब देखिए ये छेना जो है ना एकदम बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए इसी तरह से। अगर आपके पास विनेगर है आप भी डाल सकते हो, जो भी है इसे भी चना बना सकते हो। देखिए बन गया है। तो चलते हैं अब इसे छान लेते हैं। इसके लिए मैंने एक स्ट्रेनर के ऊपर एक कपड़ा रख दिया है, तो आप कोई सा भी कपड़ा ले सकते हो। तो देखिए मैंने रख दिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देते हैं और इसको इकट्ठा जमा करके हमने इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा पानी है उसे इस तरह से हम लोग निकाल देते हैं। देखिए देखिए इस तरह से हाथ से हम लोग दबा दबा के इसका जो अंदर एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल देते हैं। लास्ट में हमें थोड़ा सा अंदर पानी रहना चाहिए। अब हम इसे एक थाली में डाल देंगे और अच्छे से मैश करते जाएंगे। अगर आपके आपका जो चेना है ना वो कपड़े में चिपक रहे वो अच्छे से चेना नहीं बना है तो देखिए इसी तरह से मैंने एकदम अच्छे बड़े से मैश कर लिया है। यहाँ पर मैंने लिया है बेकिंग पाउडर, एक चुटकी भर यहाँ पर मैंने बेकिंग पाउडर इस्तेमाल करूँगी। अगर आपके पास बेकिंग सोडा है वो भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा है। तो बेकिंग पाउडर को एक्टिवेट होने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। इसी के साथ मैंने एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डाल दिया है। ज़्यादा डालने का ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है आप यहाँ पर मैदा इस्तेमाल कर सकते हो बाइंडिंग के लिए। देखिए फिर से हम एकदम अच्छे से इस सब सामान के साथ हमें अच्छे से इस तरह से मैश कर लेना है। जितना अच्छे से मैश कर पाओगे उतना ही हमारा जो रसगुल्ला है ना अच्छा बनेगा। तो देखिए इस तरह से हाथ का जो तेल है ना इससे आपको अच्छे से मैश कर लेना है। देखिए मैंने मैश कर लिया है। चलिए अभी रसगुल्ले का शेप बना देते हैं। छोटी छोटी बॉल्स में हम बना लेते हैं। तो अब इसमें हमने बॉल्स बनाने का है छोटा छोटा, क्योंकि हमने यहाँ पर बना रहे Angoori Rasgulla, इसलिए यहाँ पर हमने एकदम छोटा छोटा बॉल्स बनाने का हाथ की मदद से। तो यहाँ पर मैंने एक बना लिया और सारे को बना के यहाँ पर दिखाऊंगी। देखिए इस तरह से थोड़ा सा लेना है और एकदम छोटा छोटा बॉल्स बनाने का।
सारे बॉल्स को यहाँ पर हमने बना लिया है वन बाई वन करके। अब इसके लिए हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर कोई सा भी आप पतीला ले सकते हो। यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक कप पानी डाल दिया और दो कप यहाँ पर शक्कर, क्योंकि हमने दो कप दूध लिया है इसलिए दो कप शक्कर डालना ज़रूरी है। और एक इलायची को मैंने इस तरह से तोड़ के डाला था फ्लेवर के लिए। अब इनको हमें हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे, जब तक चीनी हमारा मेल्ट ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाने का। इसी तरह से उबाल आने के बाद एक डाल के हम चेक करूँगी ताकि हमारा जो है ना रसगुल्ले फाटे नहीं। अगर आपका रसगुल्ले फाट रहे तो आप वापस क्या करें ना, फिर सबको अच्छे से मैश करके और बनाने का। तो ये देखिए बिल्कुल नहीं फाट रहे। अब मैंने एक एक करके सारे को डालूँगी। देखिए इसी तरह से मैंने सबको डाल दिया है। अब हाई फ्लेम पे इसी तरह से मैंने 10 से 15 मिनट इस रसगुल्ले को पकाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ढक के रख दिया है। बीच बीच में हम क्या करेंगे, ढक्कन खोल के इसी तरह से चम्मच से मिक्स करते जाएंगे। अगर ये देखिए इस तरह से बबल्स आ रहे हैं ना, हम हमारा चाशनी जो है ना कम हो रहे धीरे धीरे। हम क्या करेंगे, इस चम्मच में इस तरह से पानी लेंगे और थोड़ा थोड़ा इस तरह से हल्का घुमा घुमा के पानी डालेंगे। ये काम पहले का काम जो है ना आप पाँच मिनट बाद करने का बाद दूसरा जो है ना आप दो तीन मिनट बाद ढक्कन हटा के इसी तरह से चम्मच में पानी लेके इस तरह से घुमाने का। देखिए ये कितने अच्छे से फूल रहे। इसी तरह से इस रसगुल्ले को हम 20 मिनट तक पकाएंगे। चाशनी जो है ना कुछ देर बाद गाढ़ा होने लगते हैं, इसलिए हम क्या करेंगे इसी तरह से ये स्टेप करेंगे, चम्मच में पानी लेके इसी तरह से घुमाने का। इस तरह से रसगुल्ले भी अच्छे से फूलेगा और चाशनी में थोड़ा सा पानी भी जाएगा, पतला हो जाएगा। देखिए आप चेक कर लेते हैं हमारे रसगुल्ला अच्छे से पका क्या नहीं, वो कैसे समझ पाओगे। देखिए रसगुल्ला अगर चम्मच में ले रहे तो अच्छे से डूब रहे, इसका मतलब है हमारा रसगुल्ला अच्छे से पका। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया। अभी ढक्कन लगा के एक घंटे के लिए रेस्ट में रखूँगी ताकि जो चाशनी है वो अच्छे से अंदर तक चले जाए। रेस्ट करते ही यहाँ पर एक घंटा हो गए हैं। अभी हम एक छन्नी में निकाल देते हैं ताकि एक्स्ट्रा जो शुगर सिरप है वो निकल जाए थोड़ा टाइम। तो यहाँ पर हमारे Angoori Rasgulla खाने के लिए एकदम रेडी है। देखा आपने कितनी आसान है बनाना। इसको ऊपर आप किसी भी चीज़ से गार्निश कर सकते हो जैसे मार्केट में करते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.